दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का studywithaimspp चैनल पर। दोस्तों ये Current_Affairs का वीडियो है और इसमें जो Current_Affairs हैं अभी चालीस पचास क्वेश्चंस मैं करवाऊंगा, हो सकता है कि सत्तर तक करवा दूं इसमें। इसके पहले एक पार्ट आ गया है, इसका ये सेकंड पार्ट है, ठीक है। इसके पहले वाला पार्ट भी देख लीजिएगा। ये इस जिस तरीके से प्रश्न मैं आपको करवा रहा हूँ, हल करवा रहा हूँ, इसी तरीके से ही प्रश्न पूछे जाते हैं परीक्षाओं में। ये सभी के लिए महत्वपूर्ण है, चाहे वो वीडियो का एग्ज़ाम हो, RO_ARO का एग्ज़ाम हो या स्टेट, किसी भी स्टेट पीएससी का एग्ज़ाम हो, जहाँ पर Current_Affairs पूछा जाता है वो इसी टाइप का क्वेश्चन जो है वो आता है परीक्षा में। तो आप इसको वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बारह दिवसीय हुनर हाट का आयोजन अप्रैल 2022 में जो हुआ था वो मुंबई में हुआ था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस्लामोफोबिया के विरुद्ध लड़ने के लिए किस तारीख को अंतर्राष्ट्रीय दिवस के रूप में मनाने के मंजूरी का प्रस्ताव जो है वो दिया है, तो वो है पंद्रह मार्च को। तो इस इस्लामोफोबिया करके है पंद्रह मार्च को, याद रखिएगा, ठीक। ये महत्वपूर्ण है, शायद हो सकता है पूछ लिया जाए। तीन अप्रैल 2022 में दृष्टि दृष्टिबाधित लोगों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल कहाँ पर खोला गया, तो ये नागपुर में खोला गया है, ठीक है। आप कमेंट कर बताइएगा ये इसका नाम क्या है, ठीक है, इसका एक नाम भी है, वो रेडियो चैनल का जो है वो नाम है, बताइएगा आप, नागपुर में है। सिप्री रिपोर्ट 2022 के अनुसार निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश हथियारों का सबसे बड़ा निर्यातक है, तो निर्यातक सबसे बड़ा जो है वो अमेरिका ही है, ठीक। अमेरिका सबसे सभी को आ, मतलब बांटता रहता है कि भाई तुम भी ले लो, तुम भी ले लो, ठीक है, तो सबसे बड़ा निर्यातक यही है। किस राज्य ने पूरी तरह से कागज रहित होने के लिए ई विधान नामक जो है एप्लीकेशन लागू करने वाली देश की पहली राज्य विधानसभा बनी है, तो वो है नागालैंड, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण, याद रखिएगा। विश्व क्षय रोग दिवस जो 2022 का है उसका थीम क्या है, उसकी थीम क्या है, तो उसकी थीम है invest to to end TB save lives, ठीक, याद रखिएगा इसको, ठीक है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है ये, इसको याद रखिएगा। इसका कब मनाया कब जाता है, विश्व जो क्षय रोग दिवस है वो 24 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है, ये भी डेट याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। असम सरकार ने हाल ही में देश के किस प्रतिष्ठित उद्योगपति को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान असम वैभव दिया था? ये आप याद रखिएगा, रतन टाटा जी को दिया गया था असम सरकार द्वारा। विश्व की नंबर एक टेनिस खिलाड़ी जिन्होंने मार्च 2022 में 25 वर्ष की उम्र में ही, बहुत कम उम्र में इन्होंने रिटायरमेंट ले लिया, संन्यास की घोषणा की थी, तो ये हैं एस्ले बार्टी, ठीक है। उत्तराखंड उच्च न्यायालय के नए जो मुख्य न्यायाधीश 28 जून 2022 को कौन बने हैं, तो वो जस्टिस विपिन सांघी, ध्यान दीजिएगा नाम इनका है। निम्नलिखित में से कौन सा देश चक्रवाती तूफान इमनाती की चपेट में आया था, तो मेडागास्कर है, ये इसके चपेट में आया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इसको, याद रखिएगा। किस मंत्रालय द्वारा भारत की पहली hydrogen fuel cell cell car Toyota Mirai, ये आपको याद होगा अगर आपने थोड़ा बहुत न्यूज़ देखा होगा तो याद होगा कि नितिन गडकरी जो हैं, जो केंद्रीय परिवहन एवं राजमार्ग मंत्रालय के प्रमुख हैं, उनके द्वारा ये लॉन्च की गई थी। 20 जून 2022 को हमजा अब्दी बर्रे किस को किस देश का जो है प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया था, तो ये सोमालिया के बने हैं, ठीक है, याद रखिएगा। केंद्रीय बजट 2022-23 में घोषित एम्बेडेड चिप और भावी प्रौद्योगिकी का प्रयोग करके ई पासपोर्ट भारत में किस वर्ष से जारी किया जाएगा, तो ये 2022-23 के लिए ही है। और जो बजट जब आया था केंद्रीय बजट, तो उसी में ये घोषणा भी की गई थी, ठीक है, अनाउंसमेंट उसी में किया गया था ये। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप मॉनिटर द्वारा जारी रिपोर्ट 2022 में शीर्ष स्थान पर रहने वाला देश कौन सा है, तो सऊदी अरब है, ध्यान, ठीक है, याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। कौन एमपीएल की सैंतालीसवीं राष्ट्रीय महिला शतरंज चैंपियनशिप में अपना अंतिम डब्ल्यूजीएम प्राप्त कर भारत की तेईसवीं ग्रैंड मास्टर बनी है, मतलब लेडीज़ जो है, महिला की बात, फीमेल प्लेयर की बात हो रही है, तो उनका याद रखिएगा आप, प्रियंका नुटंकी हैं, ठीक है, उनका नाम याद रखिएगा, प्रियंका नुटंकी। 19-20 जून 2022 को चीन को के, चीन ने किस तीसरे विमान वाहक पोत को लॉन्च किया था, तो ये है उनका फुजियान। राष्ट्रीय योग ओलंपियाड 20 जून 20 जून को विश्व योग दिवस भी मनाया जाता है, तो ये याद रखिएगा, उसी दिन ये राष्ट्रीय योग ओलंपियाड भी उद्घाटन किया था, धर्मेंद्र प्रधान ने किया था ये। निम्नलिखित में से किस देश को एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है, तो ये पाकिस्तान है, ये बहुत दिनों से ग्रे लिस्ट में है, इसको ब्लैक लिस्ट में कर देना चाहिए, तो इसको और भी इसकी जो थोड़ी बहुत बची खुची हालत है वो भी चली जाए। चलो <laughs> ये नहीं आओ। केंद्र सरकार ने अग्निवीरों के लिए सीएपीएफ और असम राइफल्स में कितने प्रतिशत के आरक्षण की घोषणा की है, तो 10% की, ठीक है, याद रखिएगा, क्योंकि अग्निवीर से रिलेटेड अभी मेंस में भी क्वेश्चन आया था, तो आप ये समझ सकते हैं कि महत्वपूर्ण है ये। हो सकता है कि अभी आपको पीटी में या आगे आने वाली जो भी वीडियो या RO_ARO कोई सी भी परीक्षा होगी, यूपीपीसीएस 2023 का जो प्री होगा उसमें भी, तो ये आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। किस देश ने भारत हाल ही में भारतीय व्यापारी व्यापार यात्रियों के लिए वीज़ा मुफ्त जो है शुरू किया है प्रोग्राम, तो ये प्रवेश मालदीव ने, ठीक है, बोला है कि आइए आप हमारे यहाँ बिजनेस कीजिए। मार्च 2022 में बर, बर्किंघम विश्वविद्यालय के विशेषज्ञ यूके इंडिया की सस्टेनेबल कूलिंग पहल, ये ये पहल याद रखिएगा, सस्टेनेबल कूलिंग पहल, ठीक है, शुरू करने के लिए किस राज्य सरकार से समझौता किया, तो ये तेलंगाना से। 15 मार्च 2022 को अमेरिका के लॉस एंजलिस में संपन्न मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता जो 2021 वाली हुई थी, उसमें कौन जीता था, तो वो कैरोलिना विलावास्का। आप बताइएगा हरनाज संधू क्या बनी है, ठीक है, आप कमेंट करके बताइएगा। किस मंत्रालय द्वारा आज़ादी के अमृत महोत्सव के एक हिस्से के रूप में अमृत महोत्सव पॉडकास्ट ये किसने शुरू किया था, किसने लॉन्च किया था, तो ये संस्कृति मंत्रालय।
निम्नलिखित में से किस देश ने विश्व की पहली स्वचालित चालक रहित ट्रेन का अनावरण किया था? तो ये जर्मनी, ठीक है। किस तिथि को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है? तो ये चार दिसंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा इसको, ठीक है। अभी हाल ही फिलहाल में इसका जो फ्लैग है वो भी चेंज हुआ है, तो ध्यान रखिएगा। ये इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि किस भारतीय सशस्त्र सेना बल का जो है वो फ्लैग चेंज चेंज किया गया है, तो ये ध्यान रखिएगा, नेवल नेवी का चेंज किया है, ठीक है। आईएसए का जो एक दोवां सदस्य है वो कौन बना है? तो एंटीगुआ और बारबुडा। अभी टोटल 109 सिग्नेटरी हो गए हैं इसमें, ठीक है, तो याद रखिएगा। 101वां यूएसए बना था, अभी 100, अभी तो टोटल 109 है, ये 102वां पूछ रहा है, तो हो सकता है 109वां भी पूछ ले या जो भी है, तो ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। देश का पहला ग्रेफीन इनोवेशन सेंटर कहाँ खोला गया है? तो ये केरला में है। दुनिया का सबसे बड़ा कैनाल लॉक का उद्घाटन किया गया, ये नीदरलैंड में। 5G सेवाओं के लिए स्पेक्ट्रम की नीलामी की घोषणा केंद्रीय बजट में की गई थी, तो ये किस वर्ष से प्रभावी प्रभावी होगी? तो ये 2022-23 से ही है, ठीक है, सॉरी 2022-23 याद रखिएगा इसमें, है ना। एक मिनट, ये 2022-23 नहीं है, एक सेकंड, हाँ सही है, 2022-23 ही है। किस ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेटर का हाल ही में निधन हो गया था? आपको याद होगा कि शेन वॉर्न जो कि स्पिन के जादूगर कहे जाते थे, तो वो उनका हार्ट अटैक से उनका जो है निधन हो गया था, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण वैसे पूछ लिया जाता है कभी-कभी। अप्रैल 2022 में हरियाणा के फरीदाबाद में सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय मेले का आयोजन किया गया। इस बार कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश थीम राज्य के रूप में रहा? तो जम्मू कश्मीर रहा, ठीक है। मार्च अप्रैल 2022 में यूरोपीय संघ ने किस देश को अपनी सदस्यता देने का निर्णय लिया था? तो यूक्रेन को, उसे जो युद्ध चल रहा है उसी वही रीज़न है। हाल ही में जारी वैश्विक जलवायु प्रदर्शन सूचकांक सीसीपीआई 2022 में भारत की कौन सी रैंक थी? तो ये दसवीं रैंक, ठीक, याद रखिएगा इसको, कौन सी रैंक है? दसवीं रैंक। कई बार हो सकता है कि पूछ ले, रैंक वैंक पूछा जाता है, सीधे सीधे प्रश्न पूछा जाता है, रैंक से दे देगा, रैंकिंग बताइए आप। गूगल ने किस देश के साथ हाल ही में प्ले पास सब्सक्रिप्शन सेवा जो है वो शुरू की? प्ले पास ये सब्सक्रिप्शन सेवा, तो किसने शुरुआत, कहाँ पे शुरुआत की है ये? गूगल ने। तो आप याद रखिएगा ये अपना भारत में ही प्ले पास सब्सक्रिप्शन की सेवा शुरू की गई है। और इसमें जो आपका सीसीपीआई वाला है इसमें भी जो है दसवीं रैंक है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा इसको, महत्वपूर्ण है इसलिए मैं बार बार बता रहा हूँ उसको। किस राज्य ने, राज्य में तिरालीस चिल्ड्रन फ्रेंडली पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई है? तो ये ओडिशा में की गई है ये स्थापना। वह इस्लामिक देश जिसने मार्च 2022 में अपने दूसरे सैन्य उपग्रह नूर टू को सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित किया, तो ये ईरान है।
रेल मंत्रालय ने कहाँ पर हाल ही में भारत की सबसे बड़ी कुश्ती अकादमी स्थापित करने का निर्णय लिया है या मंजूरी दी है? तो वो दिल्ली में, किशनगंज में। हाल ही में जापान के किस पूर्व प्रधानमंत्री को नेताजी अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया था? तो ये शिंजो अबे ही हैं। इनका जो है, इनकी गोली मारकर इनकी हत्या भी कर दी गई। तो आप ये मानकर चलिए कि हो सकता है कि पूछ लिया जाए। थोड़े दिन पहले ही इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया गया था, तो आप वो उस चीज़ को भी ध्यान रखिएगा। हो सकता है दूसरे तरीके से पूछ लिया जाए, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, इसलिए मैं उस चीज़ को बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास ने फीचर फ़ोन के लिए के लिए किस नाम से यूपीआई आधारित पेमेंट प्रोडक्ट प्रोडक्ट लॉन्च किया है? तो यूपीआई वन टू थ्री पे, ठीक, UPI one two three pay. Feature phone मतलब जो छोटा वाला फ़ोन होता है ना, उससे भी आप कर सकते हैं, मतलब आपको ज़रूरी नहीं है कि स्मार्टफोन। हाँ, इसमें है शायद कि कुछ लिमिट है, वो लिमिट एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है कि 200 है या 2000 है, बट वो आप उससे भी कर सकते हैं। किस प्रसिद्ध गोल्फर को हाल ही में world hall of the fame में शामिल किया गया? तो ये टाइगर वुड हैं, ठीक, ध्यान रखिएगा, इनका नाम पूछा जा सकता है। भारतीय रेलवे द्वारा कब तक दुनिया का पहला जो है नेट ज़ीरो कार्बन उत्सर्जन बनने की घोषणा की है? तो ये आपको याद होगा। अच्छा, भारतीय रेलवे की बात कर रही है, ठीक है, तो ये 2030 तक का लक्ष्य रखा है। 4 फरवरी 2022 को मनाए गए विश्व कैंसर दिवस, तो ये पहले तो डेट याद रखिएगा कि विश्व कैंसर दिवस दिवस कब मनाया जाता है, तो 4 फरवरी को। इसका सीधे सीधे प्रश्न पूछा गया है ये पीसीएस में, तो अब की बार भी कहीं ना कहीं किसी न किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसकी जो थीम है वो बहुत महत्वपूर्ण है, थीम और डेट दोनों याद रखिएगा। Closure close the care gap, ठीक है। इसरो के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो ये एस स्वामीनाथ हैं। इससे पहले जो थे वो इसरो के अध्यक्ष, उन, उनको आ, मतलब उनका कार्यकाल पूरा हो गया, तो ये एस सोमनाथ को बनाया गया। घर पर और व्यक्तिगत उपयोग के लिए भांग को वैध बनाने वाला यूरोपीय संघ का पहला देश कौन सा है? तो वो माल्टा है। हाल ही में प्रसिद्ध कथक नर्तक बिरजू महाराज जी का निधन हो गया था, तो वो किस घराने से थे? वो लखनऊ कालका बिंदादीन घराना, उनका घराना याद रखिएगा आप लोग। हंड्रेड परसेंट कागज रहित बनने वाली विश्व की सबसे पहली जो सरकार है वो कौन सी बनी है? तो वो दुबई सरकार, ठीक है, दुबई सरकार बनी है। किस शहर में देश का पहला ओपन रॉक संग्रहालय? तो ये हैदराबाद में है, याद रखिएगा। अभ्यास एक्वेरियन भारत और किस देश के साथ किया जाता है? भारत और मालदीव के साथ होता है ये एक्वेरियन। किस राज्य ने, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री घसियारी कल्याण योजना शुरुआत की है? तो ये उत्तराखंड में, यूपी यूकेपीएससी वाले ध्यान रखिए। आईसीसी पुरुष क्रिकेटर ऑफ द ईयर का अवार्ड किसको दिया गया है? तो शाहीन अफरीदी को दिया गया है, ठीक है, शाहीन अफरीदी को दिया गया है इसमें।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए मार्च 2022 में महाराष्ट्र के किस टर्मिनस को भारत की पहली फ्लोटिंग स्टोरेज रीगैसिफिकेशन यूनिट प्राप्त हुई? तो ये एच जयगढ़ एनर्जी टर्मिनल करके है, उसका नाम याद रखिएगा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत की रैंकिंग 150वीं है, बहुत पीछे चला गया है। Stockholm Sweden the Swedish Academy द्वारा वर्ष 2021 के लिए साहित्य क्षेत्र के नोबल जो नोबल जो पुरस्कार दिया गया था वो तंजानिया के उपन्यासकार अब्दुल रज़ाक गुरनाह को प्रदान किया गया। वे किस देश से संबंधित हैं? तो अब यहाँ पे देखिए लिख भी दिया है तंजानिया और पूछ भी रहे हैं, ठीक है, ये थोड़ा प्रश्न <laughs> ऐसे ही है, चलिए कोई बात नहीं। मध्य प्रदेश के किन दो शहरों में हाल ही में पुलिस कमिश्नरेट की जो प्रणाली है उसका शुभारंभ किया गया? तो वो भोपाल और इंदौर में। अप्रैल 2022 में 36वीं वार्षिक फोर्ब्स अरबपतियों की सूची 2022 में जारी की गई थी, तो ये आती रहती है। अभी अभी दूसरी अभी करंट में जो आई है उसको ध्यान रखिएगा आप, लेकिन इस एग्ज़ाम के लिए पीटी वगैरह या ये सब है तो उसके लिए तो ये खैर यही हो सकता है यही सूची पूछ ले, तो इसमें जो है वो एलन मस्क ही है, ठीक है, बी आंसर याद रखिएगा इसको। और भारतीय रेलवे द्वारा निम्नलिखित में से किस राज्य में विश्व का सबसे ऊंचा 141 मीटर घाट रेलवे घाट रेलवे पुल बनाया जा रहा है? तो ये मणिपुर में बनाया जा रहा है। व्हाइट हाउस की अगली जो प्रेस सचिव नियुक्त की गई हैं वो ब्राउन, ये ब्राउन जैक्सन नहीं है, वो कैरिन जीन पियरे हैं, ठीक है। राफेल विमान उड़ाने वाली देश की पहली जो महिला पायलट हैं कौन बनी है? तो वो शिवांगी सिंह। शिवांगी सिंह किस स्टेट से हैं आप कमेंट करके बताइएगा, अगर आप एग्जैक्टली बता पाएंगे तो बहुत अच्छी बात है। किस देश में तेल रिसाव के बाद क्षतिग्रस्त तटीय क्षेत्रों में 90 दिवसीय पर्यावरणीय आपातकाल घोषित किया गया था? तो पेरू में। प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने के लिए हाल ही में किस संस्था द्वारा कृषि पारिस्थितिकी आधारित जीवा कार्यक्रम चलाया गया था? तो नाबार्ड, नाबार्ड द्वारा ये कार्यक्रम चलाया गया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। मार्च 2022 में श्रीलंका के साथ खेली गई टेस्ट सीरीज श्रृंखला में भारतीय किस भारतीय गेंदबाज ने कपिल देव को पीछे छोड़ते हुए सर्वाधिक टेस्ट विकेट लेने का जो है रिकॉर्ड अपने नाम किया है? मतलब सेकंड उस पे है, अनिल कुंबले पहले स्थान पे हैं, दूसरे स्थान पे वो पहुंच गए हैं। तो कौन है? तो वो रविचंद्रन अश्विन है, आर अश्विन, ठीक है, याद रखिएगा इसको। निम्नलिखित में से किसे 24 अप्रैल 2022 को पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया गया? तो ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया था, ये पहला, तो इसको भी ध्यान रखिएगा आप। इंडोनेशिया की संसद द्वारा जकार्ता के स्थान पर किस किसे देश का एक मतलब नई राजधानी बनाने का प्रस्ताव दिया गया है? तो वो नुसंतारा को दिया गया है। हाल ही में किस विधानसभा द्वारा धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार संरक्षण विधेयक पारित किया गया? तो वो कर्नाटक। आपदा प्रतिरोधी संरचना गठबंधन सीडीआरआई जो है उसमें उसका जो अभी सदस्य हाल ही में किसे बनाया गया है? मेडागास्कर को, ठीक, ध्यान रखिएगा इसको। 25वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 का मुख्य विषय क्या था? तो सक्षम युवा सशक्त युवा, ध्यान रखिएगा। इस तरीके से बहुत प्रश्न पूछे जाते हैं। पांचवा बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? तो वो श्रीलंका में, क्योंकि इससे करंट अफेयर से दस क्वेश्चन आएंगे तो ये महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन एनएचएम द्वारा किस राज्य में योजना निरामया की शुरुआत हुई? तो ये असम में शुरुआत हुई है, ठीक। अमेरिका किस देश को अपने प्रमुख गैर नाटो सहयोगी के रूप में घोषित किया है? तो उसने कतर को घोषित किया है गैर नाटो सहयोगी। केंद्रीय बजट 2022-23 में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा पूर्वोत्तर विकास के लिए बैम्बू लिंक रोड्स के लिए कौन सी योजना शुरुआत की है? तो वो पीएम डिवाइन योजना है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, पीएम डिवाइन योजना। तो ये क्वेश्चन रहे, लगभग साठ सत्तर क्वेश्चन है इसमें, मुझे लग रहा है सत्तर क्वेश्चन है। तो आप इस चीज़ को एक दो बार रिवाइज़ कीजिए, इस वीडियो को देखिए एक दो बार, प्रैक्टिस कीजिए, आपको आप भूल नहीं पाएंगे इसको, दिमाग में आपके बैठ जाएगा ये और आपका प्रश्न जो है गलत नहीं होगा, ठीक है। और इसके बाद एक जीएस इसी में जो पूरा फुल मॉक टेस्ट अभी उसको भी आज ही दूंगा, ठीक है, तो उसको भी देख लीजिएगा आप। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।